हेलो स्टूडेंट्स, आइए बी पार्ट देखते हैं, सी पार्ट देखते हैं। इसमें प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है, 62,500, रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है 8%, टाइम दिया हुआ है वन, वन अपॉन टू ईयर, और बताना क्या है हमें, अमाउंट बताना है और सी आई बताना है, यानी कंपाउंड इंटरेस्ट बताना है। ठीक है, इस क्वेश्चन में आप क्या नया सीखने वाले हैं, हर क्वेश्चन कुछ नया ही सीखेंगे। इसमें आपको नया एक वर्ड मिला है यहाँ पर, कंपाउंडेड हाफ ईयरली। इसके पहले वाले दोनों क्वेश्चन में कंपाउंडेड एनुअली होता था और यहाँ पर क्या है, कंपाउंडेड हाफ ईयरली है ना। तो इसका मतलब कुछ ना कुछ तो नया यहाँ पर होगा। तो क्या होगा ना, ये देखो जो बता रहे हैं ध्यान से सुनना। जब कंपाउंडेड हाफ ईयरली दिया हो, ऐसी सिचुएशन में हमको दो काम करने पड़ते हैं। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है इसको हाफ कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है, हाफ। तो ये हमारा हो जाएगा एट अपॉइंट टू यानी 4%। ठीक है, रेट हमारा क्या हो जाएगा, 4% हो जाएगा रेट। और टाइम को हम कर देते हैं डबल। जैसे कितना है, 1.5 साल है ना, 1.5 साल को हम क्या कर देंगे, डबल कर देंगे। 1.5 साल का डबल कितना होता है, 3 साल ना। लेकिन ऐसे 3 साल थोड़ी लिख सकते हैं, इसको हम लोग पहले सॉल्व करेंगे। तो डबल 2 से मल्टीप्लाई करेंगे डबल हो जाएगा, लेकिन पहले इसको इम्प्रॉपर कन्वर्ट कर लो। 2 1 जा 2 और 1 3, ये हो जाएगा 3/2। और क्योंकि इसको डबल करना है तो हम इसमें 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 2 से मल्टीप्लाई करने के बाद ये देखो, ये नीचे 2 है, ये ऊपर 2 है, 2 से 2 कट जाएगा, बचेगा 3, यानी टाइम क्या हो गया हमारा, 3 इयर्स। ये इतना काम आपको करना पड़ेगा अगर हाफ ईयरली दिया है तो। तब यहाँ पर ये मत सोचना कि सर बताए थे कि कहीं होल नंबर और आधा दिया हो तो कंपाउंड इंटरेस्ट अलग निकालना है, आधे साल का अलग निकालना है, ये बी वाले में बताए थे ना आपको। लेकिन वहाँ हाफ ईयरली नहीं लगा हुआ था ना। जहाँ पर हाफ ईयरली लगा होगा यहाँ दो ही काम आपको करना है एक्स्ट्रा, कि टाइम को डबल कर देना है, क्योंकि एक साल में दो हाफ ईयरली होते हैं ना, एक साल में दो छमाही होता है कि नहीं, इसीलिए एक साल में दो छमाही होता है। और हाफ ईयरली अगर कंपाउंड करना है उसको तो एक साल में दो बार होगा, इसीलिए हम टाइम को डबल करते हैं।
और टाइम को अगर डबल करते हैं तो रेट को आधा करना पड़ता है, नहीं तो जो आठ परसेंट है ये सोलह परसेंट हो जाएगा जब साल भर में दो बार अगर कंपाउंड करने लगेंगे। इसीलिए हम रेट को आधा कर देते हैं और टाइम को डबल कर देते हैं। इसको याद रखना थोड़ा दिमाग में अपने, जब भी हाफ ईयरली की बात होगी। बाकी कोई दिक्कत नहीं है, वैसे ही सॉल्व कर दो जैसे आप सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो अमाउंट का फार्मूला क्या होता है हमारा, P one plus R upon hundred की पावर एन। पी कितना है हमारा, sixty two thousand five hundred, one plus R कितना हमारा बन गया कन्वर्ट करने के बाद चार अपॉन हंड्रेड की पावर एन। एन अब कितना हो गया है, थ्री। चलिए सॉल्व कर लेते हैं। Sixty two thousand five hundred one plus, इसको क्या लिख सकते हैं, फोर वन जब फोर और फोर ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, फोर से हंड्रेड को डिवाइड करने पर ट्वेंटी फाइव बढ़ जाता है, तो आ गया वन अपॉन ट्वेंटी फाइव की पावर थ्री, ठीक। अब sixty two thousand five hundred, twenty five one जा ट्वेंटी फाइव और one twenty six, twenty six upon twenty five, और ब्रैकेट हटाएंगे तो यहाँ लग जाएगा इंटू, और पावर में तीन है, यानी यही चीज़ हमको तीन बार लिखना है, twenty six upon five into twenty six upon twenty five, ठीक है। क्यूब था ना, पावर में थ्री है, इसीलिए इसको तीन बार लिखे हैं। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे ना, चलिए सॉल्व करते हैं। ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर होता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, अगर आपको याद हो तो, स्क्वायर में आप पढ़ चुके हैं। तो यानी ट्वेंटी फाइव से अगर सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को काटेंगे तो ट्वेंटी फाइव बार ही जाएगा, twenty five into twenty five six hundred twenty five, तो इसे ट्वेंटी फाइव बार जाएगा, और ये दो जीरो बचा हुआ है इसको लगा दो। इस ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कट जाएगा, ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी फाइव कट गया, ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, और ये दो जीरो बचा है तो ये दो जीरो यहाँ लगा दो, कितना हो गया हंड्रेड ना, पूरा कट गया जान लो। अब हंड्रेड भी ट्वेंटी फाइव से कटता है कितनी बार, फोर टाइम्स, कितनी बार, फोर बार, यहाँ फोर लिख देते हैं। नीचे का सारा कट गया, बस ऊपर का ही बचा है ना, फोर और twenty six, twenty six, twenty six. Twenty six का अगर आपको क्यूब लर्न हो तो आप आराम से कर सकते हैं, शायद twenty seven five hundred seventy six होता है क्यूब, लेकिन मुझे याद नहीं है, तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं, नहीं याद है तो ठीक है। सत्ताईस पाँच सौ छिहत्तर होना चाहिए, फोर इंटू, लेकिन मल्टीप्लाई कर लेते हैं, रिस्क क्यों लेना ना। तो मल्टीप्लाई किसमें करें बताओ, ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सिक्स दो का तो कम से कम आता है ना, छः सौ छिहत्तर होता है, six hundred seventy six, twenty six into twenty six six hundred seventy six, और बचा ये वाला ट्वेंटी सिक्स, अब ट्वेंटी सिक्स का इसमें मल्टीप्लाई कर दो, जो आएगा उसमें फोर से मल्टीप्लाई कर देना, सिक्स सिक्स जा thirty six carry three, six seven जा फोर्टी टू और थ्री कैरी था forty five, carry four, six six जा थर्टी सिक्स और फोर फोर्टी, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सेवन जा फोर्टीन, वन कैरी था फिफ्टीन, टू सिक्स जा ट्वेल्व और वन कैरी था थर्टीन। कितना आ गया सिक्स, फाइव और टू सेवन, यहाँ फाइव, यहाँ सेवन, यहाँ वन, इन तीनों कितना आया सत्रह पाँच सौ छिहत्तर, seventeen five hundred seventy six आएगा, सत्रह नहीं आएगा, ठीक है, मतलब ट्वेंटी सेवन नहीं होगा, seventeen five hundred seventy six, थोड़ा थोड़ा याद था मुझे। अब फोर से इसे मल्टीप्लाई कर दो, जो आएगा आपका अमाउंट आ जाएगा डायरेक्ट। चलो मल्टीप्लाई कर दो, फोर सिक्स जा twenty four, carry two, four seven जा ट्वेंटी एट और टू कैरी था तो थर्टी हो जाएगा, थर्टी का zero, carry three, four five जा ट्वेंटी और थ्री कैरी था तो हो गया twenty three, carry two, four seven जा ट्वेंटी एट और थ्री कैरी था, टू कैरी था तो थर्टी हो गया फिर से, कैरी थ्री, फोर वन जा फोर और थ्री सेवन, कितना आ गया अमाउंट हमारा, इतने rupees, seventy thousand three hundred four. इस प्रिंसिपल पर इतना अमाउंट मिलेगा कितने साल बाद, डेढ़ साल बाद, आठ परसेंट के रेट से, ठीक है। ये आ गया हमारा अमाउंट। ये क्या चीज़ आया है, ये आया है अमाउंट, ठीक है। तो अमाउंट तो पता चल गया, चलो लिख देते हैं अमाउंट कितना मिला है, seventy thousand three hundred four rupees. C I कैसे पता चलेगा, सी आई हमारा पता चलेगा अमाउंट में से माइनस करेंगे प्रिंसिपल। अब तो ये सब चीज़ आप लोग समझ गए हैं ना, सी आई क्या होता है, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, माइनस कर दो, ये आ गया हमारा फोर, ये तो जीरो ही रहेगा, और थ्री में से फाइव जाएगा तो थर्टीन में से फाइव गया तो आ गया हमारा एट, और यहाँ क्या बचा नाइन, नाइन में से टू गया तो सेवन, ठीक है, और यहाँ बचा सिक्स, सिक्स में सिक्स गया तो वही रहेगा, बस यही हमारा आंसर हो जाएगा सेवेंटी एट जीरो फोर, ठीक है, सात हज़ार आठ सौ चार, ये हमारा आया है सी आई। तो आपको समझ में आया होगा। आइए डी पार्ट देख लेते हैं।